Very warm welcome to all of you to Self Selection Board of One Step Towards Uniform. मेरा नाम है shubham varshney और आज हम बात करेंगे non-cooperation movement and Chauri Chaura incident के बारे में। ये टॉपिक आपके इंडियन ARMY, NAVY, AIRFORCE तीनों ही uniform का बारे में बात करेगा through CDS, NDA, AFCAT, INET and territorial ARMY. अगर आपको Modern History की पूरी प्लेलिस्ट चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आगे चलते हैं। देखिए, अभी तक हम यहाँ पर खिलाफत मूवमेंट तक आ गए थे, खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हो गया था और गांधी उसका पार्ट बनना चाहते और कांग्रेस भी उसका पार्ट बनना चाहती। तो अब एक खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुआ था हमारा ट्रीटी ऑफ सर्व्स होने के बाद, जिसमें अंग्रेजों ने पूरी तरह से तुर्किश एम्पायर पे कब्जा कर लिया था। अब इसमें आगे चलते हैं तो जब ये ट्रीटी ऑफ सर्व हो जाती है तो खिलाफत मूवमेंट को फायर मिल जाती है, मतलब स्पार्क हो जाता है वो पूरा मूवमेंट, एंड खिलाफत डे से उसकी शुरुआत होती है। अब इस खिलाफत डे को एक नया नाम दिया जाता है, वो है non-cooperation movement. Congress, Gandhi and Muslim League तीनों एक साथ। अब कॉमन डिमांड हो जाती है कि स्वराज चाहिए, मतलब हमें अपना खुद का रूल चाहिए। जो खिलाफत इशू है उस बारे में आप बात करेंगे एंड जो अरब लैंड है वो वापस कर देंगे तुर्की अंपायर को। एंड तीसरा, जो पंजाब में जलियांवाला बाग का कांड हुआ है उसके खिलाफ आप एक्शन लेंगे। यहां तक बात होती है। अब 1920 में क्या होता है, इलाहाबाद में सेशन होता है कांग्रेस का, और इसमें यह बात डिसाइड की जाती है कि Non-cooperation में हम करेंगे क्या। उसमें हम करेंगे बॉयकॉट करेंगे सारे जितनी भी सरकारी चीजें हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट की, उन सबको हम छोड़ देंगे। सरकारी स्कूल हो, कपड़े हो, कोई भी गुड्स हो, कैसे भी टाइप के गुड्स हो जो, अ, ब्रिटिश गवर्नमेंट हमें दे रही है वो हम नहीं लेंगे, उसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो अगर हम उसे खरीदेंगे नहीं तो अंग्रेजों का जो कारोबार है वो ठप हो जाएगा और उनके सारे के सारे जहाज जो सामान लेकर आ रहे हैं हिंदुस्तान में वो वापस लौट जाएंगे। अब इसमें क्या होता है, कांग्रेस का एक स्पेशल सेशन होता है सितंबर में और वहां पर इस मूवमेंट को स्टार्ट दे दिया जाता है। इस बीच में क्या होता है, तिलक होते हैं वो उनकी डेथ हो जाती है और उनकी डेथ को एज ए इंस्पिरेशन माना जाता है कि यहां से हम उनकी मौत का जाया नहीं होने देंगे और यहां से हम इस मूवमेंट को पूरे जोश के साथ आगे बढ़ेंगे। अब दिसंबर 1920 में नागपुर में कांग्रेस का सेशन होता है, उसके प्रेसिडेंट होते हैं सी विजय राघवाचार्य। वो कहते हैं जो खिलाफत मूवमेंट या Non-cooperation movement हो रहा है इसके हमारे जो प्राइमरी लीडर होंगे ये गांधी जी होंगे और ये हमारे सोल लीडर होंगे, इनकी गाइडेंस में हम सारे काम करेंगे जो जो ये कहते जा रहे हैं। इस बात से नाराज होकर कुछ लोग पार्टी छोड़ देते हैं, कांग्रेस को मतलब छोड़ देते हैं, और उनमें से एक नाम था प्रोमिनेंट, वो है जिन्ना साहब। आगे चलते हैं। अब ये मूवमेंट बहुत आगे तेजी से बढ़ रहा होता है। इस मूवमेंट की एक खास बात और होती है कि हिंदू मुस्लिम की यूनिटी बहुत अच्छी हो जाती है और एक शब्द बहुत ज्यादा तब बढ़ता है, वो है अनप्रेसिडेंटेड, मतलब एक ऐसी यूनिटी जो कभी देखी ना गई हो। इसमें अगर आप बात देखेंगे तो एक लीडर होते हैं स्वामी श्रद्धानंद, उनको गांधी जी कहते हैं जामा मस्जिद में जाकर आप लोगों को एड्रेस करें, तो वहां मुसलमान को एड्रेस कर रहा है एक हिंदू, और वहां है गोल्डन टेम्पल पे उसके अपोजिट में सैफुद्दीन किचलू जो होते हैं वो सिख और हिंदुओं को एड्रेस कर रहे होते हैं। तो यहां से आप जो हिंदू मुस्लिम की यूनिटी होती है वो बहुत ज्यादा आप स्ट्रॉन्ग देख सकते हैं। उसके बाद कहानी आगे बढ़ती है, जो बायकॉट करना होता है वो बहुत तेजी से आगे बढ़ जाता है। लोग कोर्ट जाना छोड़ देते हैं, गवर्नमेंट स्कूल में बच्चे नहीं पढ़ते, अपनी किताबें बैग सब फेंक देते हैं, कॉलेजेस बंद पड़े होते हैं, कोई नहीं आ रहा। इलेक्शन जो होते हैं, जो अंडर 1919 एक्ट आए थे कि भाई हम इलेक्शन कराएंगे, डायरेक्ट इलेक्शन होंगे, आप आएंगे, वो सब खत्म हो जाता है। गवर्नमेंट की फंक्शनिंग पूरी तरह से बंद हो जाती है। जो भी लोगों को टाइटल मिला होता है, जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला होता है, वो सब उन टाइटल को छोड़ देते हैं और स्वराज दिखाने के लिए पंचायत सिस्टम स्टैब्लिश करते हैं गांव-गांव में कि देखो हमारी खुद की सरकार है और यहाँ पर हम पंचायत इलेक्शन करा रहे हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो यहां से कहानी थोड़ी और आगे बढ़ती है। आगे क्या होता है कि इस बात को प्रमोट किया जाता है कि हम बहुत ही इंडिपेंडेंट हैं, हम अपना ख्याल खुद रख सकते हैं। तो नेशनल कॉलेज स्टैब्लिश किए जाते हैं, जामिया मिलिया इस्लामिया स्टैब्लिश किया जाता है कॉलेज, बिहार विद्यापीठ स्टैब्लिश किया जाता है, काशी विद्यापीठ स्टैब्लिश किया जाता है। और दो टर्म बड़े ही पॉपुलराइज होते हैं, एक होता है स्वदेशी एंड खादी। खादी आपको पता है जो गांधी जी चरखा चलाते थे उसे खादी बनाया करते थे। स्वदेशी मतलब ये होता है कि हमारी खुद की बनाई हुई चीजें हम इस्तेमाल करेंगे, इंडिया में जो बनेंगी वही इस्तेमाल करेंगे। और इसके साथ बॉयकॉट के साथ कुछ चीजों को इरेडिकेट किया जाता है, जैसे अनटचेबिलिटी, और वुमेन का स्टेटस बढ़ाया जाता है कि देखो अगर वुमेन नहीं बढ़ेगी तो ये देश नहीं बढ़ेगा, तो वुमेन का Non-cooperation में जो पार्टिसिपेशन होता है वो बढ़ जाता है। आगे कहानी में क्या होता है, एक तिलक स्वराज फंड बनाया जाता है। उस फंड में क्या होता है कि देश के जितने भी लोग होते हैं वो सब डोनेशन देते हैं इस मूवमेंट के लिए, Non-cooperation movement के लिए। और इस फंड में करीबन एक करोड़ रुपए आ जाते हैं, जो कि उस टाइम के हिसाब से बहुत बड़ी राशि है। Popular like C R Das, Rajendra Prasad, C Rajagopalachari अपनी लॉयर वाली प्रैक्टिस छोड़ देते हैं, जो कि एक प्रोमिनेंट लॉयर होते हैं। इसके बाद खिलाफत कमेटी कहती है मुस्लिमों से कि आप ब्रिटिश ARMY को छोड़ दो। उसी के वक्त अली ब्रदर्स को अरेस्ट कर लिया जाता है हेटफुल स्पीचेस देने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ। यहां से आगे बढ़ते हैं, गांधी जी हर किसी से कहते हैं मुसलमान नहीं, सब ब्रिटिश की नौकरी छोड़ दो, उसकी जरूरत नहीं है, हम एक साथ लड़ेंगे और Non-cooperation movement से देश के लिए आजादी लाएंगे। यहां से आगे बढ़ते हुए कांग्रेस कमेटी में ये बात तय होती है कि कोई प्रोविंस जो ब्रिटिश की सरकार के अंदर है और सिविल डिसओबीडियंस को आगे बढ़ाना चाहती है तो आगे बढ़ सकती है Non-cooperation से। इसमें एक बात और होती है, बहुत बड़ी बात होती है कि जो प्रिंस वेल्स होते हैं वो हिंदुस्तान आए होते हैं और उनके सामने डेमोन्स्ट्रेशन किया जाता है, जिसकी वजह से बहुत ही खराब इंप्रेशन बढ़ता है उस टाइम के जो वायसरॉय होते हैं। अब जब प्रिंस वेल के सामने इतनी खराब इमेज बन जाती है वायसरॉय की, तो वायसरॉय इमीडिएट एक्शन लेते हैं और मैसिव रिपर्सन करते हैं इस पूरे मूवमेंट को दबाने के लिए। कांग्रेस और खिलाफत कमेटी को इलीगल डिक्लेयर कर दिया जाता है। जो पॉलिटिकल लीडर होते हैं एक्सेप्ट गांधी, उन सबको अरेस्ट कर लिया जाता है।
आगे कहानी में क्या होता है, अब दिसंबर में होता है कि अहमदाबाद सेशन होता है, उसे उसके प्रेसिडेंट होने होते हैं सी आर दास, पर उनको प्रेसिडेंट हो जाता है, उनको जेल भेज दिया जाता है। उनकी जगह एक्टिंग प्रेसिडेंट आते हैं हकीम अजमल खान। अब यहाँ नोटिस करेंगे सी आर दास एक हिंदू थे, हकीम अजमल खान एक मुसलमान थे। तो यहाँ पर यूनिटी इतनी स्ट्रांग होती है कि काम रुकना नहीं चाहिए। अगर एक इंसान गिर गया या एक इंसान को हटा दिया गया तो दूसरा इंसान आ जाएगा। और उस time Hakim Ajmal Khan acting president की तरह काम करते हैं और डिटरमाइन करते हैं कि ये स्ट्रगल चलता रहे और नॉन वॉयलेंट फॉर्म में चलता रहे, कोई भी वॉयलेंस ना हो। अब ये मूवमेंट ऑल ओवर देश में बहुत जगह हो रहा था और इनके अलग-अलग मेजर फॉर्म में कुछ आ रहे थे कि यहाँ पर इस तरह से हो रहा है। तो जैसे पंजाब में अकाली मूवमेंट हो रखा था और नॉर्थ में, आई मीन साउथ में अगर हम बात करें तो मोपला नाम से आ रहा था। वहीं यूनाइटेड प्रोविंस मतलब जहां आज उत्तर प्रदेश है, वहां पर ये टेनेंट जो थे उन्होंने रिफ्यूज कर दिया था कि वो टैक्सेस पे नहीं करेंगे, बहुत ज्यादा टैक्सेस हो रहे हैं। वहीं असम नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन था वहां पर ये स्ट्राइक हो रही थी कि हम टी प्लांटेशन में काम नहीं करेंगे, बहुत ज्यादा टैक्सेस हमसे लिए जा रहे हैं। तो यहाँ से जब कहानी आगे बढ़ी, अब वो मूवमेंट होता है फर्स्ट फरवरी 1922 में कि गांधी डिसाइड करते हैं अब हमें एक स्टेज आगे बढ़ना है। पहले उन्होंने कहा था कि सिविल डिसोबीडियंस हम सिर्फ कुछ जगह लेकर आते हैं, जिसको लग रहा है सिविल डिसोबीडियंस लाना है वो लाए। अब वो कहते हैं कि Non-cooperation movement से जब हम एक कदम आगे बढ़ रहे हैं तो हम पूरे देश में सिविल डिसोबीडियंस लेकर आएंगे, मतलब जो कहेंगे कानून वो हम फॉलो ही नहीं करेंगे। जब ऐसा होता है तो उसी के बीच में एक Chauri Chaura इंसिडेंट हो जाता है। Chauri Chaura इंसिडेंट क्या होता है, उसमें पुलिस कुछ जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं उनके खिलाफ फायर कर देते हैं और जब ये फायर होती है तो जो भीड़ होती है वो बहुत गुस्से में आ जाती है और पूरे के पूरे पुलिस स्टेशन में आग लगा जाती है। गांधी जी को इससे बहुत बड़ा झटका लगता है। उनका मानना होता है कि ये सही नहीं है और वो यहाँ से अपनी जो Non-cooperation movement है उसे वापस लेने की बात करते रहते हैं। बहुत लोग उन्हें समझाते हैं कि देखिए ऐसा मत कीजिए, बहुत अच्छा चल रहा है, यहाँ पर हमारे जो लोग हैं हमें उनकी मदद से आज़ादी मिल जाएगी और हम जल्द आज़ाद हो जाएंगे। गांधी जी अड़ जाते हैं कि नहीं, अभी हमारा देश तैयार नहीं है, हम अभी सिद्धांतों को समझे नहीं है, नॉन वायलेंस को, जब तक हम इस बात को समझेंगे नहीं हम एक अच्छा समाज नहीं बना सकते। इस बात पे अड़े होने के बाद गांधी जी का ये जो Non-cooperation movement है ये बंद हो जाता है और उनको छह साल के लिए जेल में भेज दिया जाता है, जैसे तिलक को भेजा गया था। और वहां पर वो जब जेल में जा रहे होते हैं तो कोर्ट में उनकी एक हिस्टोरिक स्पीच होती है, उसमें जो उनका क्रक्स होता है वो ये होता है, वो जज से कहते हैं देखिए मैंने कोई गलती नहीं की है, अगर आपको गलती लग रही है तो जो सबसे बड़ी सजा है वो आप मुझे दे दीजिए। यहां से Non-cooperation movement खत्म होता है। और यहाँ पर बहुत बड़े लीडर जैसे सुभाष चंद्र बोस और बाकी कई यंग लीडर्स वो अपना रास्ता अलग बना लेते हैं। भगत सिंह, राजगुरु, ये नॉन वॉयलेंट से वॉयलेंट की तरफ आ जाते हैं और जो रशिया में कम्युनिज्म होता है उसको अपनी इंस्पिरेशन मान के आगे बढ़ते हैं कि हमें देश को आज़ादी दिलानी है। तो यहाँ दो ग्रुप बन गए हैं, non violent group and violent group.
इसी के बीच में जो खिलाफत मूवमेंट होता है वो बंद नहीं होता है, क्योंकि वो तो इंटरनेशनल लेवल पे हो रहा होता है, नेशनल लेवल पे भले ही कम पड़ गया हो पर इंटरनेशनल लेवल पे नहीं होता। तो इंटरनेशनल लेवल पे एक लीडर होते हैं तुर्की के अंदर, वो होते हैं मुस्तफ़ा केमल पाशा। उनको ये लगता है कि तुर्की के अंदर अब जो मुस्लिम समाज है जो कि खाली नैरोज्म में दबा हुआ है उसको खत्म करना होगा, हमें एक सेकुलरिज्म तुर्की बनाना होगा और उसको यूरोप जैसा मॉडर्नाइज करना होगा। यहां होता है वीडियो का एंड। तो यहां तक हम समझ गए हैं कि Non-cooperation मूवमेंट किस तरह से एक मैसिव मूवमेंट बना और देश को ऑलमोस्ट आजादी के पास हम पहुंचा दिए थे। बट बिकॉज गांधी जी को लगा कि नॉन वायलेंस पूरी तरह से हमारा देश समझा नहीं है, तो उन्होंने नॉन वायलेंस को छोड़ दिया। यहां तक कि होती है कहानी खत्म। मिलते हैं आपसे अपने अगले लेक्चर में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत ज्यादा पसंद आ गई तो खाने पे इन्वाइट करें। मेरे लिए कोई मैसेज हो हैशटैग varshney करके कमेंट बॉक्स में डालें। मैं लेता हूं आपसे विदा। जय हिंद, टेक केयर।